हे स्टूडेंट्स, बच्चों हम लोग अब हमारे क्वेश्चन आंसर्स इस चैप्टर के, चैप्टर का नाम आपको पता है वर्किंग टुगेदर, इसके क्वेश्चन आंसर्स बच्चों करने जा रहे हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन आंसर्स में हमें एक चीज़ ध्यान रखनी है, पहले तो वर्ड लिमिट, हमें थर्टी टू फोर्टी वर्ड्स के बीच में ही अपना आंसर देना है। इसके अलावा बच्चों अब आप सिक्स्थ में आ गए हो, आपको क्या कोशिश करनी है कि आप आंसर जितना ज़्यादा हो सके अपनी लैंग्वेज में दीजिए, जो आप बोलना चाहते हैं वो एक्सप्रेस करिए, ठीक है। कहीं से कॉपी करके आंसर आप मत लिखिए। मैंने यहाँ पे आपके लिए कुछ हिंट्स दे दी हैं, ठीक है, कुछ लाइंस लिख दी हैं, लेकिन मेन आपको क्या करना है, आपको उसमें देखना है, चैप्टर आपको दोबारा रीडिंग करनी है। आप चैप्टर जितनी बार रीड करोगे, लाइक पहले आप फर्स्ट क्वेश्चन रीड कर लो, उसके बाद फिर से चैप्टर रीड करना स्टार्ट करो, आपको जहाँ उसका आंसर मिले आप स्टॉप हो जाओ, आप वो आंसर लिख लो, फिर जैसे ही ऐसा करो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन रीड कर लो, ठीक है। तो आपको क्या करना है, ऐसे आपको सारे क्वेश्चन आंसर्स खुद से एक बार करने हैं। एंड कहीं पे अगर आप अटको, आपको समझ में ना आए कि हमें एक्चुअली में लिखना क्या है, तो यहाँ पे आपके लिए मैंने आंसर्स लिखे हुए हैं, आप वहाँ से रेफ़र कर सकते हो। चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं हमारा फर्स्ट क्वेश्चन, ठीक है। Why did the author build a house on the tree? तो क्वेश्चन हमसे क्या पूछ रहा है, क्वेश्चन हमसे पूछ रहा है कि ऑथर ने अपना घर पेड़ पर क्यों बनाया, ठीक है। अब ऑफ कोर्स आप रीड करोगे, आपको बहुत सारी जगहों पे ऐसी इसी से सिमिलर चीज़ों का उल्लेख मिल जाएगा कि ऑथर ने ऐसा क्यों किया था, उसने क्या किया था, अपना घर उसने पेड़ पे क्यों बनाया था। यहाँ मैं आपके बुक के पेज का एक मिनट रेफरेंस ले रही हूँ जिससे कि आपको समझ में आए। Chapter number three, working together, Johann David Weiss, page number twenty six, ठीक है। इसमें आप देखो क्या लाइन देख रहे हैं, I covered it all with a sail cloth to make a temporary tent that could keep keep out the dampness and noxious insects, ठीक है। तो अगर आपको समझना हो तो आप ये सोच सकते हो कि वो कहाँ पे था, एक फॉरेस्ट में था, तो अब उसने पेड़ पर अपना घर क्यों बनाया होगा। तो author build a house on the tree to protect its family from wild animals, dampness and noxious insects. इन सबसे खुद को बचाने के लिए क्यों बनाया था उसने, इन सबसे खुद को बचाने के लिए।
और भी आपको चैप्टर पढ़ोगे बहुत सारे आंसर्स मिल जाएँगे कि उसने क्यों बनाया था, है ना। लाइक पेज नंबर ट्वेंटी एट आप पढ़ो <clears throat> तो it took several days to finish building it but the result left us happy. उसका, उसके बाद उसकी डिस्क्राइब भी किया गया है, एक बुलवर्क था, ठीक है, और क्या क्या था, foundation of boards, smooth solid floor, हाँ, अराउंड दिस प्लेटफॉर्म, ये सब आपको डिस्क्राइब किया गया है। तो आपको देखना है आपके लिए क्या इंपॉर्टेंट है, उसको आंसर में इंक्लूड करना है। नेक्स्ट है बच्चों, what was the routine of the family during the way, during the week they build up the home. तो जिस हफ्ते वो बना, बनाया उन्होंने घर, उस हफ्ते उनका वीक क्या था, तो उनका रूटीन क्या था, तो क्या था उनका रूटीन देखते हैं बच्चों। हमने देखा स्टार्टिंग में दिया गया है, एलिजाबेथ क्या करती है, हार्नेस बनाती है डोंकी और काऊ के लिए। और क्या होता है, और हमने क्या देखा, यहाँ हमने देखा कि ऑथर अपने दोनों लड़कों के साथ, फ्रिट्स और अर्नेस्ट के साथ जाता है, है ना, वुड कलेक्ट करने। तो यहाँ मैंने आपके लिए एक आंसर बनाया है, the author walk down with his son to the beach to find wood. Elizabeth would make harness for donkey है बच्चों, यहाँ पे सही कर लीजिएगा इसे, donkey and cow. She also made a tempting supper. ये सारे पॉइंट आपको इंक्लूड करने हैं अपने आंसर में। और भी बहुत सारी चीज़ें होंगी, उनका रूटीन आप ध्यान से जब पढ़ोगे तब आपको मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे मैंने आपको बस एक रेफरेंस दिया है कि ये सब चीज़ें भी आप इंक्लूड कर सकते हो। हम्म, इसके अलावा, इसके अलावा अगर आप सही वो लिखना चाहते हो तो आपको पेज नंबर ट्वेंटी सेवन पे मिलेगा। Mornings were spent in collecting wood for the house. The boys look for wooden planks on the river side. The cow and donkey carried the larger pieces while we lug the smaller ones. ठीक है, ये आपका एग्जैक्ट आंसर है, पेज नंबर ट्वेंटी सेवन। इसका मैं कल आपको, अ, स्क्रीन, अ, कैप्चर करके भी भेज दूंगी। तब तक आप फर्स्ट आंसर लिखिए एंड बाकी चैप्टर अच्छे से रीड करिए।